नमस्कार दोस्तों, क्या Aparna Yadav सपा में वापसी करने वाली? क्या छोटी बहू की हो जाएगी घर वापसी? दोस्तों, Netaji Mulayam Singh Yadav की पुण्यतिथि के दिन पूरा यादव परिवार सैफई में इकट्ठा हुआ था। Akhilesh yadav, dimple yadav, उनके दोनों बच्चे, दोनों चाचा समेत Samjwadi Party छोड़ भाजपा में शामिल हो चुकी यादव खानदान की छोटी बहू Aparna Yadav भी अपने बच्चों के साथ सैफई पहुंची थी। अपर्णा ने कुछ तस्वीरें भी शेयर की थी। एक तस्वीर में वो नेताजी की फोटो पर फूल चढ़ाती दिख रही हैं, उनके साथ उनकी बेटी भी है। दूसरी तस्वीर में नेताजी की तस्वीर के सामने वो हाथ जोड़कर खड़ी हैं। और तीसरी तस्वीर दोस्तों कुछ ज्यादा ही खास है, क्योंकि इसमें पूरा यादव परिवार एक साथ दिखाई दे रहा है। इस तस्वीर में Akhilesh और डिंपल साथ में हवन कर रहे हैं। Akhilesh के चाचा रामगोपाल यादव, shivpal yadav, परिवार के तमाम लोग भी बैठे हुए हैं। दोस्तों इस तस्वीर में दूसरी तरफ यानी कि Akhilesh और डिंपल के सामने पीछे की लाइन में Aparna Yadav भी हाथ जोड़कर बैठी हुई दिखाई दे रही हैं। दोस्तों सिर्फ Aparna Yadav ही नहीं बल्कि उनके पति प्रतीक भी अपने पिता के लिए पूजा कर रहे हैं। जहां एक तरफ यादव परिवार ने सैफई में नेताजी के लिए पूजा की और उन्हें श्रद्धांजलि दी, तो वहीं दूसरी तरफ प्रतीक यादव ने ऋषिकेश में जाकर अपने पिता को याद किया। दोस्तों Aparna Yadav नेताजी के छोटे बेटे प्रतीक यादव की पत्नी है। 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव में सपा को छोड़कर वो BJP में शामिल हो गई थी, लेकिन अब पूजा में शामिल होकर उन्होंने यादव परिवार की बहू होने का कर्तव्य तो निभाया ही है, साथ में ये भी दिखा दिया है कि वो अभी भी परिवार के अच्छे बुरे समय में उनके साथ में खड़ी हुई है। अपर्णा की तस्वीर पर कुलदीप यादव नाम के एक यूजर ने दावा किया है कि भाभी जल्द Samjwadi Party ज्वाइन करेंगे। इसे देखकर अंदाजा लगाया जा रहा है कि कहीं सच में Aparna Yadav samajwadi party में वापसी तो नहीं करने वाली। दोस्तों जब सपा को छोड़कर Aparna Yadav भाजपा में शामिल हुई थी, तब लोगों का कहना था कि भाजपा इस परिवार की अनबन को निशाना बनाकर Aparna Yadav को सपा के खिलाफ उतारेगी। खैर अपर्णा को सपा के खिलाफ इस्तेमाल तो किया गया, लेकिन उन्हें पार्टी में कोई बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिल पाई। इसके अलावा आपको याद होगा जब सपा ने मैनपुरी लोकसभा सीट से नेताजी की बड़ी बहू और Akhilesh yadav की पत्नी dimple yadav को चुनाव मैदान में उतारा था, तब कयास लगाए जाने लगे थे कि भारतीय जनता पार्टी मुलायम सिंह यादव की छोटी बहू Aparna Yadav को टिकट देकर Samjwadi Party को कड़ी चुनौती दे सकती है। Aparna Yadav की लखनऊ में BJP प्रदेश अध्यक्ष भूपेंद्र चौधरी से हुई मुलाकात के बाद इन चर्चाओं ने और तुल पकड़ लिया था। हालांकि BJP आलाकमान ने पूर्व सांसद रघुराज सिंह शाक्य के नाम पर मुहर लगा दी थी। फिर उम्मीद जताई जा रही थी कि Aparna Yadav को BJP ने टिकट भले ही ना दिया हो, लेकिन स्टार प्रचारक लिस्ट में तो शामिल कर ही लेंगे। लेकिन इस बार भी अपर्णा के हाथ निराशा ही लगी। Akhilesh yadav का कहना था कि नेताजी ने अपर्णा के BJP ज्वाइन करने पर उन्हें बहुत समझाया था, लेकिन वो मानी नहीं थी। पर भाजपा से निराशा मिलने के बाद अपने परिवार से उनकी नजदीकियां एक बार फिर से बढ़ने लगी और वो दिखने भी लगी। उन्होंने अपनी भाभी dimple yadav के साथ अपनी पुरानी तस्वीरें शेयर करके उन्हें जन्मदिन की बधाई भी दी थी। तब ये साफ हो गया था दोस्तों कि इन दोनों के रिश्ते अभी भी बिगड़े नहीं। अब एक बार फिर ऐसी ही खबरें आ रही हैं कि भाजपा उन्हें लोकसभा चुनाव का उम्मीदवार बना सकती है, लेकिन अगर इस बार भी अपर्णा के सपनों पर और उम्मीदों पर पानी फिर गया तो उनकी सपा में वापसी की उम्मीदें हकीकत भी बन सकती हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। ये खबर आप Bharat ek soch पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।